आप सबी लोगों को पता कि मैंने इक ट्रांसोमेशन जर्ने स्टार्ट कि थी जिसमें लोगों को दिखाता था आज मैंने क्या वर्काउट किया है कुण कुण सी एक्ससाइज किया है कितने सेट किया है कितना weight उसमें मैंने lift किया है कितने reps मैंने perform किया है तो यह मैंने start की थी 2 January 2024 को एंड जो यह journey end होगी यह होगी मेरी 1 January 2025 तो total यह 365 दिनों की journey है जिसमें कि मेरा जो goal है क्या है कि मेरे को अपनी body को transform करना है कि मेरी body के composition के उपर मेरे को work करना है कोई weight specific यह goal नहीं था या weight specific यह transformation नहीं थी कि मेरे को इतना kg weight करना है या उतना kg weight करना है नहीं मेरे को सिरफ और सिरफ अपने fat percentage को कम करना था एंड muscle mass को बढ़ाना है सरफ जो goal था यही था कि composition के उपर work करना है बट इसमें एक issue आ गया है issue क्या है कि जैसे कि मैं live आ रहा हूं तो gyms में music भी चलता है background music चलता है other clients भी होते हैं तो काफी सारी मेरी जो live है उनमें copyright issue आ रहा है एंड काफी सारी जो मेरी live है उसमें क्या हो रहा है कि कई partially block भी हो रहे हैं एक दो live तो ऐसे कि जो completely block हो गए है एंड मैं नहीं चाहता कि मेरे channel के उपर ऐसा कुछ अभी आए कि कोई corporate strike आ जाए या कोई भी legal action YouTube मेरे उपर ले तो अभी नया channel है एंड अभी subscribers भी इतने जादा नहीं है 2.57 के subscribers है तो नया channel है छोटा channel है तो मैं नहीं चाहता हूं कि at present मेरे channel के उपर कोई भी ऐसा legal action YouTube ले तो मैं आज से live नहीं आऊँगा बट जो मेरी journey है वो continue रहेगी मैं daily basis पे जब जब workout करूँगा अपनी photos upload करता रहूँगा कि day इतना है day इतना day इतना मैं daily basis पे जब जब workout करूँगा जब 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 जिन में आऊँगा तब तब अपनी post workout photo click करूँगा and upload करूँगा आप लोग मेरे journey है उसको follow कर सकते हो मैं daily basis पे जो जो मैं workout करता हूँ daily basis पे उन सभी की हर एक set की हर एक exercise की मैं video record करूँगा and उसको as a short upload करूँगा तो आज की video सिरफ इसलिए थी कि अब से मैं live नहीं आऊँगा reason क्या है कि copyright issues आ रहे है उसमें अगर जिम्स में कोई 10 second के लिए एक गंटे के लिए पांच मिनट के लिए 10 second के लिए अगर कोई गानत चला भी रहा है तो उस पे उस मेरे live पे copyright issue आ रहा है कई सारे जो मेरे live से partially blocked भी हो गए है कि कई सारी जगा वो शोर नहीं होगे और दो तिन मेरे जो ऐसे live वो completely blocked भी हो गए है तो मैं live नहीं आ रहा हूँ अब से अब मैं post workout अपनी photo share करूँगा आप वो देख सकते हो चेक कर सकते हो channel पे and जो मैं videos बनाऊंगा जो मैं exercise करूँगा उन सभी की videos बनाऊ YouTube को daily basis पे जब जब मैं workout करूँगा आप मेरी post को check कर सकते हो हर एक दिन को compare कर सकते हो कि आज के दिन इतना था तो कल के दिन इतना था हर एक डे को compare कर सकते हो and मेरी जर्नी को follow कर सकते हो